प्रेमेंद्र गारू मैं हिंदी में बोलूँग तेलबू में उसका ट्राप्लेशन प्रेमेंद्र गारू के द्वारा किया जा है वेदि का पैनमने का पट्दल ने संबोधित तो वारे वारे का उपञणियासा ने प्रार्भ मीचर हूँ मेरे बहनों भाईयों मैं तेलंगाना की कई सार्विनिक सभाओं को संबोधित कर चुका हूँ आज जब इस तेलंगाना की सार्विनिक सभाओं को संबोधित करने के लिए आप सब के बीच आया हूँ और यो भीड मैंने यहाँ पर देखी है मैं कह सकता हूँ कि तेलंगाना में भारती जनता पार्टी का टेम्पो इस समय बहुता हाई है मैं चाला रोज लुँँची तेलंगाना लो प्रचार सबल लो पालु गोंटुन्दानू मैं तेलंगाना को अच्छी तरह जानता हूं तेलंगाना ये पुरसार्स की धर्ती है ये पराक्रम की धर्ती है तेलंगाना वे प्राचीनता और अध्यात और आधुनिता दोनों का एक अद्वुत संग्नम है और यहां की कला, यहां का कौशल, यहां का कारीगरी भारत में ही नहीं बलकि सारी दुनिया में जानी जाती है तेलंगाना वीर वनी तेलंगाना गड़ा इकड़ा नई पुन्यत गानी मरी पनिती रुगानी ये मात्रम तीस पोनियों का प्रांतम ये तेलंगाना प्रांतम तेलंगाना यह भगवान और चिम्हा की धर्ती है तेलंगाना यह माँ भद्रकाली की धर्ती है यहां रामप्पा मंदिर है तो काकातिया तोरनम भी है इस तेलंगाना में तेलंगाना मरी प्रमुका देवाला यालकु पेर गांचनेयो का प्रदेशं इकड़ा रामपयो का मन्दिरमू अदेविजंगा साकतिय तोरणानी की प्रतिका इतलंगान प्रांतम राणी रुद्रमा और कुमरम भीमा के अध्भुत शौद और पराकरम को कौन भूल सकता है जिसका यशौगान केबल तैलंगाना ही नहीं बलकि सारे भारत में किया जाता है इस धर् ती का मेरे बेहनों भाईयों यह कै चेहासिक महत्वा है और इसले मैं एक बार तेलंगाना की धर्ती को और तेलंगाना की धर्ती पर रहने वाले लोगों का मैं शी जुकाकर हारदी के भिननन करता हूँ मैं उनका स्वागत करता हूँ मैं आप दिलाना चाहता हूँ भारती जन्ता पार्टी के बारे में 1984 में भारती जन्ता पार्टी लोकसभा का चुनाव लड़ी थी लोकसभा के चुनाव में भारती जन्ता पार्टी को जब केवल दो सीटों पर विजय हासिल हुई थी तो एक सीड जहां पर विजय हासिल हुई थी वह गुजराग था और दूसरी सीड जहां पर भारती जनता पार्टी को 1934 में विजय हासिल हुई थी वह अत्ते लंगाना था जहां पर जंगारेडी ने विजय हासिल की थी और भारती जनता पार्टी ने ऐसा काम किया कि आप देख रहे हैं 27 एर्स 27 वर्थों से लगातार गुजरात में यह सरकार बन रही है बहनों भाईयों मगर मैं कहना चाहता हूँ आज दिकास का माडल सारे हिंदुस्तान में यदि कोई राज्य माना जाता है तो वह गुजरात माना जाता है काने आ तरवात गुजरात लो यह विदंगा अबुरुदी कारक्राओं मगलें दी गता 28 समस्रालें जी बारत ये जन्ता पाटी कलस्तू वस्तू नदी देशं लो ये वाला अबुरुदी की प्रतिकंटे गुजरात लास्तू मचे पेच अपकोल सूस्तू नदी यदि टेलंगाना में हैदराबाद को आप छोड़ दें सायद ही कहीं पर जैसा विकास नो दस वर्तों में बियारेस को करना चाहिए था केशियार को करना चाहिए था उन्होंने किया हो कहीं पर कोई विकास नहीं हुआ है मैं पूछना चाहता हूँ क्यारीत गुजरात का विकास हो सकता है हिंदुस्तान के अन्राज्यों का विकास नो दस वर्तों के अंदर हो सकता है पूरे भारत का मस्तक सारी दुनिया में नर्नरमोदी के नेतुर्त में उचा हो तकता है तो आपके नेतुर्त में तेलंगाना का विकाच क्यों नहीं हुआ इस सवाल का जवाब तेलंगाना की यंता चाहती है और मैं केशियार जी से कहना चाहता हूँ तेलंगाना राज्य बनाने की लड़ाई केवला आपने अकेले नहीं लड़ी है तेलंगाना राज्य बनाने की लड़ाई भारती जनता पार्टी ने लड़ी है और मुझे यदि क्रेडिट देनी हो स्रे देना हो किसी को तो तिलंगाना राज्य बनाने का स्रे क्रेडिट मैं देना चाहता हूँ तो तिलंगाना राज्य की जनता को देना चाहता हूँ मेरे बहदो बाई कांग्रिस तो मजबूर होकर जनता के दबाव में उसको तिलंगाना बनाना पड़ा था और मैं कह सकता हूँ तेलंगाना राजी तो बनाया है और आज भी आन्द प्रदेश से जुड़े हुए बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिनका हल निकलना चाहिए था जिनका समाधान निकलना चाहिए था वह समाधान नहीं निकल पाया क्योंकि कांग्रेस ने इसमें इतनी गड़वड़ियां कर दी थी कि बहुत सारे तेलंगाना से जुड़े हुए मुद्दों का आज तक समाधान नहीं हो पाया आंदर पेश लोगानी तलंगानो लोगानी अनेक समस्य लको परिश्यकरां करन गड़वड़ों लो कांग्रेस वाइपल लें जिन्दिन्दी कर नहीं पार है और मैं आद दिलाना चाहता हूँ हम लोगों ने भी आदन यतल विहारी बाट पर भारत के प्रधान वंतरी थे उनके रहते हुए तीन स्टेट्स बनाए थे उत्तरा खंड जार खंड और च्छतिस गड़ कोई जाकर देख सकता है उत्तरा खंड जार खंड च्छतिस गड़ में आज कोई परिशानी नहीं है बलकि इन तीनों राज्यों का तेजी के साथ विकात हो रहा है केशियार जी मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या हो गया है आपको तेलंगाना की राज्यकी जनता ने लगातार आपको दो बार आपकी सरकार बनाई हैंड ओवर्स का समय गुजर गया है क्यों नहीं तेलंगाना का विकास हो पाया है तेलंगाना की जनता इस सवाल का जवाब चाहती है तेलंगाना को डेवलप्मेंट का पोटेंसियल तेलंगाना के लोगों के अंदर है तेलंगाना के लोग परिस्रम करने वाले हार्ड वर्क करने वाले इसकिल है उशलता है बुडबता है सब कुछ कर सकते हैं फिर भी केशियार जी मैं इस सवाल का जबाब चाहता हूँ क्यों नहीं टेलंगाना राज्य का विकास हो पाया यह हिंदुस्तान की जंता इस सवाल का आप से जबाब चाहती है मेरे बहनों भाईयों दस वर्सों में टेलंगाना का विकास नो केवल लिमिटेट रहा है बलकि प्राइवेट लिमिटेट बन कर रह गया है बराबर यहां पर केशियार जी है आपकी फैमिली का आपके परिवार का हस्तक छेप इंटर्फरेंज यह बराबर रहता है क्यों यह रहता है मैं यह जाना शाहता हूँ जंता ने आपको मुख्वंत्री बनाया था आपके परिवार को मुख्वंत्री नहीं बनाया था मैं परिवार के किसी सरस्ट के उपर आ रोप नहीं लगाना चाहत cocoa आपके बेटे-बेटी हम सब लोगों के बेटे-बेटी हैं सबी का हम सम्मान करना चाहते हैं लेकि सरकार आपको चलानी थे पूरा परिवार ही सरकार चला रहा है तेलंगाना की जन्ता की उपेख्षा हो रही है प्रजेलू मी कादिकारा में चारू कानी मी कुटुम्बानी किये लेजू कानी इवाला जरू तुन्हे देविटी मुत्ता मी कुटुम्बाना लवने का मीयो का पुड़कु गावाच्छो मीता बंदो लगावाच्छो कूत लगावाच्छो इवाल अंदर गल्ची गुड़ा अधिकारा ने चलाई सुन्हारू और केशियार की केशियार की हुकुम्बत में अब्यूज अफ पावर याणि सत्पा का दुर्पयोग हो रहा है और साथी साथ करपसन पेजी के साथ बढ़ रहा है केशियार जी आप यह कहते हैं कि हमारे हाँ कोई करपसन नहीं है लेकिन मैं कहना शायता हूं कि आज आज के परिवार के करपसन की चर्चा केवल ते लंगाना तक हैदराबार तक ही सिमित नहीं है बल्कि उसकी चर्चा दिल्ली तक पहुँच गई है और केशियार जी आप भी सच्चाई को जानते हैं बिना आग के धुआ नहीं उठता है ये रोज ना मी योका अधिकार दुरियों नहीं कारणांगा मी रूपएस्तुन नहीं अधिकारं कारणांगा केशियार जी केशियार जी केशियार जी केशियार गारो अधिकारं लेकपोते उंडलेर वारू तेलंगाना की जनता आपसे जानना चाहती है और चाहती है कि स्टेट फर्स्ट हमारा लक्षय होना चाहिए कि राज जी पहले स्टेट फर्स्ट लेकिन केशियार जी कहते हैं स्टेट फर्स्ट नहीं फैमिली फर्स्ट मेरे दोस्तों फैमिली का होना कोई बुरी बात नहीं है लेकिन पूरा प्रदेश ओनली फैमिली केवल पडिवार के हवाले कर दिया जाए या किसी और को मंजूर हो सकता है लेकिन भारती जनता पार्टी और तेलंगाना की जनता को किसी भी सूरत में मंजूर नहीं हो सकता और मैं तो इटाला राजिंदरगारू को बढ़ाई देना चाहता हूं अपनी तरफ से कि बहनों भाईो इटाला राजिंदरगारू ने इसी मुद्दे के ऊपर सत्ता को ठोकर मार कर भारती जनता पार्टी की सरस्ता स्वीकार की नेनों इटाला राजिंदरगारू की सुबा कांचलो तेले जेदल्च कुन्नानों इदे विशेंपईना अधिकारा ने वजले शुर्चुन योकवेक्टी इटाला राजिंदरगारू और मैं कहता हूँ यह जो चुना हुआ था बहनों भाईो बाई अलक्संज जो हुआ था जिसमें हमारे इटाला राजिंदरगारू चुनाओ लड़ रहे थे मैं कह सकता हूँ यह इटाला राजिंदरगारू यहारे बीजेपी के कंडिरेट थे और उधर कोई बी आरेस का कोई कंडिरेट नहीं लड़ रहा था बलकि ऐसा लग रहा था इतने पैसे खर्च हुए इतने पैसे खर्च हुए जैसा मुझे बतलाया गया जैसे लगता था कि स्वयम केसियार चिनाओ के मैलान में हों लेकिन हमारे इताला राजिंदरगारू ने उनको धूल चटा दिया और भारती जन्ता पार्टी का जंडा लहरा दिया नेन विन्नानू इकड़ जरीन योक्का उपयनिकलललो इतल राजिंदरगारू पोटी जेशारू काने अधिकार पार्टी वैपनींची गादू बारती जन्ता पार्टी वैपनींची मरे आए नोडिंचडानी की कोणी वंदल पोटलो वेड़ पोटलो अधिकार दुरूइर नगेंजेशारू स्वायंगा केशियार रंगवलो दिगिनपड़ की इवाला केशियार नोडिंची इटल राजिंदर केलवड़ मनेजी इवाला नेन अभिननन दन तेलिए मैं केशियार जी मैं केशियार जी आपसे पूछना चाहता हूँ कैशियार जी आपसे पूछना चाहता हूँ क्या हुआ आपके वादों का क्या हुआ आपके प्रामिस का आपने प्रामिस किया था आउंगा तो हर नوجवान को मैं इंप्लाइमेंट देंगा रुजगार यह मेंने मिमाग दाना लो यह मेंने मिर्जे पिना माट लो युवाला युवापलक उद्जोगार इस्तमन रो उद्जोगार लविंच ने या मैं पूछना चाहता हूँ यहां पर वैकेंसीज है अस्थान खाली है वहां पर लोकरी दी जानी चाहिए इंप्लाइमेंट जवानों को दिया जाना चाहिए क्यों नहीं दिया लिया एक्जाम होता है एक्जामनेशन में पेपर लिख होता है यह आपके प्रसासन की नाकामी है आपके शासन की नाकामी है आपके शासन अप्रसासन की गलती है इसके लिए आपको केशियार जी आपको और आपकी पार्टी को आपकी सरकार को तेलंगाना की जबानों से छमा मागना शाहिए हर दलित परिवार को तीन एकट जमीन देने की बात आपने कहीं मैं कुछना चाहता हूँ कितने दलिद परिवारों को तीने कर्की जमिन मिली है दलिद परिवारों को बिजनेस के लिए दफलाक रुपया देने का कबादा किया था कितने परिवारों को दफलाक रुपया दिया है केशियार में बैनों भायों नेता ऐसा होना चाहिए जो वक कहे वक करे उसके वर्ड्स और डीट्स में अंतर नहीं होना चाहिए नेताओं के वर्ड्स और डीट्स में अंतर होने के कारण ही भारत की राजमीत में राजमीत और नेताओं के प्रति एक क्राइसिश अप्रिडिविल्टी एक विश्वस्नियता का संकट पैरा हुआ है और इस विश्वस्नियता के संकट को इस क्राइसिश अप्रिडिविल्टी को भारत की राजमीत में किसी राजमीतिक पार्टी ने स्वीकार किया है तो हमारे प्रधार मंत्री नरंद्रमोदी के नेत्रत्तों में भारती ये जन्ता पार्टी ने स्विकार गिया है जो हम कहते हैं वो हम करते हैं जो हम कहा था जो हम कहा था जो हमारे प्रधार मंत्रमोदी के ने स्विकार गिया है काम मक्ये मंदिर में दर्शन कर सकते हैं मेरे बहनों भाई जे इस्विराम बारती ये जन्ता पार्टी जेपिन ने हमने कहा था हमारी गौ़र्मेंट बनेगी सेंटर में हम कास्वीर की आर्टकिल 370 को स्वाप्त करेंगे जम्मू कास्वीर का भी वही स्टेटस होगा जो हिंदोस्तान के अन्राजियों का होगा वह भी हमने पूरा करके दिखा दिया बहनों भाईयों मैं एक दो उदाहन इसलिए आपके सामने रखा कि दियंद्वस्तान में भारती जन्ता पार्टी कैसी पार्टी है जो कहेगी वह करेगी उसके वार्ड्स और डीट्स में कभी अंतर नहीं हो सकता है बारती जन्ता पार्टी जेपिंदी जम्मो का स्विर्लो 370 आर्टिकल तोलगिस्तामनी इवाला तोलगिंची निरूपिंचडन जर्गिंदी अधे विदंगा देशमलो ये माट जेपिना माट निलवेट कुंटो मुंदु केलतु नहीं का पार्टी बारती जन्ता पार्टी आंधु को समें जता नेक समस्रालनेंची उन्ना दी बावशत लोग उड़ा उन्टदन चेपिस अंदर बंगा निंटेली ये सुनना नू तेरे बेहनों भाईो बियारस का एक भी ऐसा काम आप नहीं वटा सकते जो करक्सन फ्री हो एक भी काम नहीं मिलेगा दरनी नाम से एक लेंड रिकार्ड मैनेजमेंट सिस्टम तयार किया था मैं केशिया जी से पूछना चाहता हूँ अब क्या हुआ उसका पूरा सिस्टम ही करक्सन इर्रेगुलर्टी आनियमित्ता और विफल्ता की एक मिसाल बन कर रह गया है उसका एक उदाहन बन कर रह गया है भू अपकुल गल्पी समंचे पी दरणी आने एक वेब पोटल दिसकरावड़न दरीएंदी यही काम हम अपने प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रत में हूँ स्वामित्व योजना हू स्वामित्व योजना के अंतर गत्थम कर रहे है बैनो भाईयो और सारे जितनी भी जमीन है उसकी डिजिटल मैपिंग करा रहे हैं पूरे देश में कहीं का भी आप लैंडरी कार्ट देखना चाहते हैं तो एक क्लिक पर आपको मिल जाएगा हमें कैसी ब्यवस्था कर रहे हैं मार्च तक हमारा यह काम सारे देश बर में लैंड के डिजिटल मैपिंग का यह पूरा हो जाएगा अजे नर्यंद्र मोडिगार यह का प्रभुत्वम भू स्वाम मित्र पतकमाने यह का पेरतोनी प्रजलंदरी कुड तम यह का भूमी हक्कुलनु कलिपींचे विदंगा यह करने से लाविय होगा कि कही पर कोई लैंड डिस्प्यूट होगा जमीन को लेकर शगडा होगा वह समाप्त हो जाएगा अंदरे बहनों वाईओ इतना ही नहीं आप अपनी लैंड पर यह कोई पैसा लेना चाहते हैं किशी बैंक से तो आप सीधे बैंक में जाकर उस पर जो है लोन भी ले सकते हैं पैसा भी ले सकते हैं यह का केंदर प्रवुत्वं अंदरे शेयो का यह अकुपत्राला कारनेंगा आप के लिए तेलंगाना के लोगों के लिए हमारे प्रधान मंतरी नरंजर मोदीजी ने यह सारे देश को दिया है वैसे ही यहां भी दिया हमारे प्रधान मंतरी ने यह नहीं देखा कि यहां की दूसरे राजनितिक पार्टी की सरकार है आई उस्मान भारत योजना के अंतरगत पांच लाख रुपे तक का प्रतिवर्थ का मुफ्ति इलाज यह योजञ नहां हम ने दी इस ही योजञा को भी यहां पर हावी तरीके ते केसियार ने लागु नहीं किया प्रधान मंतरी आवास यह योजञा की अंतरगत लोगों को मकान, लोगों को चछद, पका मकान, पका घर देने का काम सारे हिंदुस्तान में चार करोड से दिक लोगों को दिया है हमारे प्रधान मंत्री ने लेकिन उसको भी यहां पर लागू नहीं किया गया तेलंगाना मैं कहना शाहता हूं तेलंगाना का जहां तक प्रश्णा है हमारे प्रधान मंत्री के दिल के करीब है दिल के करीब था दिल के करीब है और दिल के करीब रहेगा मना प्रधान मंत्री नरेदर मोडिगारू मिगता प्रवुत्वाल लागा मा पार्ती प्रवुत्वान लेधुगादन चेप्पिये आकडा स्कीमसु इवड कुणडा हुण्डे वेक्टी कादू मरीवाल देशवयाप्तांगा इच्चन विधंगने इकड़ वुडा मरे आईश्मान बारत पेर्तोनी वकोक्का कुटुमानिका ऐधु लक्षलों यका लग्दी चेकूर्चे यका पतकांदी इस्तर वड़न दर्विधंगा देशवयाप्तांगा एविधंगने ते प्रध करोना के दौरां दो दो डोज वैक्षीन की लगवाने का काम हमारे प्रधान मंच्छी न किया। सिफ्टी, फिफ्टी यानि पच्छास, पियसे प्लांट, तेलंगाना में हमारे पुर्धान मंतिर नहीं लगवाए, लेकिन बहनों भाईो, यहां पर, यहां की सरकार, जो मदद करनी चाहिए, वो सरकार नहीं कर रही है, इफ्टिप मदरली ट्रीटमेंट, हमारे यहां के रह कमर्थन, यह भारती जन्ता पार्टी को प्राप्त होना शाए, मियो का मदद, मियो का समर्दन, मियो का अभिमानम, भारती जन्ता पार्टी का उसरम, इंद कंटे, देशे वे आपतंगा, जरुतों ने काबरुदी, तेलंगाना रास्तलों सहितन जरगा लंटे, इकड़ा, म मियो का अभिमानम, मियो का मदद, भारती जन्ता पार्टी का उसरम, मैं तेलंगाना की जन्ता से कहना शाहता हूं, आपने बियारेस को दो बार देखा, उनको मौका दो बार दिया, हमें केवल एक बार मौका देखकर देखिए, कि भारती जन्ता पार्टी कैसे सरकार इस ते ये शिंदी कानी वकावकाशन भारत ये जनताव पार्टी की वालन चेपी में अंदरी गुड़ाने सभी नेंगा मनविजे सुनानू हर श Caro में महिलाओं की भाली तरी बढ़ाने के लिए भी हमारे प्रधान मंतरी ने कई योज़ाएं प्रारम बतुष की ए और आज फौजों में भी महिलाएं भाग ले रही है फौजों में महिलाएं अडिकारी बन रही है फौजों में जा रही है जरूरत पड़ी तो सीना पर भी वर तैनात होंगी और भारत की सीमाओं की वर तरक्षा करेंगी अब इहाल में ही देखा एक ब्यास्था हो गई नारी शक्ति बंदन एक कानून पाश हो गया अब दो हजार उन्तिस से हो सकता है कि दो हजार शब्वीस ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स से ही मेरे बहनों बायो अब भारत की असेंबली में पार्लामेंट में हरी स्टेट की असेंबली और भारत की पार्लामेंट में 33 परसंट प्रतिनित्वरी किसी का होगा तो बहनों का होगा माताओं का होगा मैलाओं का होगा इरोजुना अन्नी रंगाल लो मैललु मुंदु कोस्तुन नारू इक अन्नी योका मरी चेत्राल लो गुडा मुंदु कुर आवड़ं कोसं इवाला नरेंद्र मोडी प्रभुत्वं प्रोचैस्तुन अदी सरकार कैसे चलाई जाती है यह कलाजी सीखना है तो केशियार जी आपको भारती जन्ता पार्टी से सीखना पड़ेगा जो जो भी कदम हम लोगों ने उठाए है उसका स्वागत पुरे हिंडुस्तान में हुआ है उसकी चर्चा दुनिया के दूसरे देशों में भी है आज राजी उगांदी जी थे राजी उगांदी जी कहते थे कि मैं क्या करूँ मैं दिल्ली से सो पैसा भेजता हूँ लेकिन लोगों के पास पहुंचते पहुंचते लोगों की जेब में केवल चौदह पैसा फॉर्टीन पैसा पहुंच पाता है सेज पैसा करप्सन की भेंट चड़ जाता है उन्होंने मजबूरी व्यक्त की थी लाचारी व्यक्त की थी लेकिन हमारे प्रधान मंत्री ने जंधन खाता खोल कर डीबीटी के मार्ध्यम से ऐसी व्यवस्था कर दी कि अधि दिल्ली के बैंक से सो पैसा निकलता है तो सो का सो पैसा आपकी जेन में पहुशता है वह भरस्टाचार की भेंट नहीं चड़ने पाता है वह भरस्टाचार की बैंक से लेकिन भारती जन्तापार्टी जाती पंथ और मजहफ कास्ट क्रीप और रिलिजन के आधार पर राज़नीत नहीं करती है बलकि राज़नीत करती है तो इंसाफ और इंसानियत यानि जस्टिस और हिमेर्टी के आधार पर करती है युआला ये रोजवालो केवलम राजे के में विदंगां उन्दर खुल तत्वम पैना प्रांत पत्वम पैना वर्गत पैना राजे के आल जे सुनारू और मैं कहना चाहता हूं बहनों भाईयों कि हमारी सरकार प्रधानमंती मोधी के नियत्तित्त में कैसा काम किया है आप सभी जानते हैं अर्थ बहुस्था के आकार के दिर्ष्टिशे जो हमारा भारत आज के नौ दस परस पहले दसमई 11 अस्थान पर था आज वह जंप लेकर दुनिया की टाप ठी एकानमी दुनिया की टाप की तीन अर्थ बहुस्थाओं में आकर धुनिया की टाप पांच अर्थ बहुस्थाओं में आकर खड़ा हो गया है और 2027 साथ या आते बहुनों बाईयों मैं दावे के साथ कह सकता हूं यस तरीके से हमारे प्रधान मंतरी काम कर रहे हैं उनके ने तुर्त में सरकार काम कर रही है हमारा यह भारत दुनिया की टाप ठी एकानमी जबे यानि दुनिया की टाप तीन अर्थ विवस्थाओं में आकर खड़ा हो जाएगा मैं यही कहना चाथा हूं मैं बहनों भाईयों बी आरेस की कार बेकार हो गई है यह 40 हो गई है मैंने जहाँ सवाल हांत का तो हांत आपका साथ छोड़ चुका है मैंने जहां सवाल हांत का तो हांत आपका साथ छोड़ चुका है इवाला बी आरे सने दी इवाला प्रजल अंदरी गुड़ा चेई चेशिन इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कमल को अपनाईए कमल को अपनाईए कमल को सीकार कीजिए और बटन दबाना है अगले चुराव में तो कमल का बटन दबाईए आप जानते हैं लक्ष्मी जी लक्ष्मी जी घर पर एदी आती है तो वह कार पर बैट कर नहीं आती लक्ष्मी जी घर में आती है तो हाँच पकड़ कर नहीं आती लक्ष्मी जी घर में आती है तो कमल के फूल पर ही बैट कर आती है मैं अंदर ही देल्सू लक्ष्मी दीवी एकड़ गुर्चूट दी कमलंपैन गुर्चूट दी कावटी कमलंगन का विकसिस से मन अंदर योका इनललो गुड़ा सिरिसम पदल उंटाई वर्बारती जन्ता पार्टी गिल से अंदर की गुड़ा अवरुद दियाने दो सुन्दी बैनों भाईयों आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद और मैं फिर से इटाला राजंदर गारू को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ उनकी असेंबली कांफिशन्सी है इस बार इस बार आपने 23,000 से उनको जिताया है इस बार तेलंगाना का पूरा रिकार्ट तूपना चाहिए इतने भारी मतों से इटाला राजंदर गारू जीत कर चुनाओं में पहुंचने चाहिए आप तर तो बहुत बहुत है